दस बजे के बाद शेर का चोला धारण कर लेते थे और सुबह तक उसी चोले में रहते थे, इसलिए यहाँ किसी को रुकने की आज्ञा नहीं थी। नमस्कार दोस्तों, City Big News पर मैं यानी अंकिता सिंह स्वागत करती हूँ आपका हमारे खास कार्यक्रम अनसुने इतिहास में, जहाँ हम हरियाणा के अलग अलग गाँव में जाएंगे, वहाँ से जुड़े हुए इतिहास के बारे में बताएंगे, उस इतिहास के बारे में बताएंगे जो शायद आपने आज तक सुना नहीं होगा, कहीं पढ़ा नहीं होगा। हर गाँव की अलग अलग लोक कथाएँ हैं, अलग अलग कहानियाँ हैं, उन कहानियों के क्या है किस्से वो भी आपको सुनाएंगे। और इसी के चलते आज हम फिलहाल पहुंचे हैं भिवानी डिस्ट्रिक्ट के आखिरी गांव बड़वा के जहांग आश्रम में, जिसे कहा जाता है कि इसका जहांग नाम क्यों पड़ा, क्योंकि सन 605 से लेकर के 627 तक राज करने वाले अकबर के बेटे सलीम, जिन्हें जहांगीर, जिन जिनका इंपीरियल नेम जो था जहांगीर था, उनके नाम पर यह आश्रम पड़ा है। दरअसल अपने शासनकाल में जहांगीर या यूं कहिए कि सला सलीम जो है एक बार यहाँ से गुजर रही थे, लगभग एक महीने के लिए अपना जमावड़ा उन्होंने यहाँ इसी ठिकाने पर, इसी जगह पर लगाया था, इसीलिए इस जगह का नाम पड़ा है झांग आश्रम। अब ये आश्रम की शुरुआत किस तरीके से हुई, तो कहा जाता है कि जब सलीम जो है यहाँ से गुजरे, यहाँ पर उन्होंने एक महीने के लिए अपना जमावड़ा लगाया, तो इसी जगह पर एक तपस्वी, एक महाराज जो है तपस्या कर रहे थे, जिनका नाम था लोह लंगरगिरी महाराज, और यहाँ पर तपस्या कर रहे थे। उधर जब सलीम के जो पूरा काफिला उनके साथ आया था, आसपास लूटपाट मचाने के जब उन्होंने सोची, तो लोह लंगरगिरी महाराज ने अपनी तपस्या से बीच में उठ करके उन्हें यहाँ से खदेड़ दिया, और उन्हें खदेड़ने के काफ़ी समय बाद उन्होंने खुद भी यहीं जीवंत समाधि ले ली। वैसे तो कहा जाता है कि इतिहास की निशानियां क्या हैं, तो निशानी के स्वरूप जितने जो समाधि है, यानी कि लोह लंगरगिरी महाराज की जो समाधि है, जो तालाब है, जो खुद जहांगीर ने या सलीम ने जो है अपने रहने के लिए, अपने पानी के इस्तेमाल के लिए खुदवाया था, वो तालाब यहाँ है। चलिए उसके भी नज़ारे दिखा देती हूँ। तो जहांग आश्रम के पीछे एक ये तालाब है, इसको लेकर के यहाँ की जो यहाँ के निवासी हैं उनका क्या कहना है, उनकी क्या मान्यता है, चलिए जान लेते हैं। जी, क्या मान्यता है इस गांव में तालाब की?
इस गांव में तालाब की जी पूरी गांव धोख मारता है, पूरे जैसे अच्छी तरह मानता है। ये बहुत पुराना तालाब है, जहांगीरपुरी का बना हुआ आया हुआ तालाब है, दिल्ली वाले का।
हम्म हम्म हम्म
उन्होंने यहाँ पे डेरा डाला बड़ुए पे, उसने लूटने की कोशिश की तो बाबा ने समाध से उठकर उस उनको यहाँ से भगाया।
हम्म हम्म
ये जोड़ खुदा हुआ रह गया इधर।
ठीक है, अच्छा।
ये जब से इसका नाम जहांगीरपुरी रखा हुआ।
तो तालाब के बाद वापस आते हैं आश्रम के मुद्दे पर कि आश्रम आखिरकार किस तरीके से शुरू हुआ। तो कहते ही हैं कि जब लोह लंगरगिरी महाराज ने यहाँ से समाधि ले ली थी, तो ठीक उसके लगभग 400-500 साल बाद एक महाराज हुए विशंबर गिरी महाराज, उनको दृष्टांग हुआ, यानी कि उन्हें एहसास हुआ कि वहाँ पर कोई शक्ति थी जिन्होंने जीवन समाधि ली थी, तो वो भी यहीं आकर के तपस्या करने लगे, साथ साथ तपस्या करने लगे उनके गुरु भाई चरणपुरी महाराज।
विशंबर गिरी महाराज यहाँ से कुछ दिनों बाद यहाँ से प्रस्थान कर गए, लेकिन चरणपुरी यहीं रहे। लेकिन उनकी एक खास आदत थी, शाम 10 बजे के बाद वो जितने भी उनके भगत थे उन्हें ये कह दिया करते थे कि अब तुम यहाँ से चले जाओ, 10 बजे के बाद इस जगह पर कोई नहीं रुकेगा। एक बार एक भगत ने इसी जिज्ञासा से कि आखिरकार 10 बजे के बाद यहाँ किसी को रुकने की परमिशन क्यों नहीं है, आज्ञा क्यों नहीं है, एक भगत ने रुक कर के यहाँ पर देखा तो उसके होश उड़े रह गए होंगे, क्योंकि उन्होंने देखा कि जो चरणपुरी महाराज थे वो एक शेर का चोला उड़ रहे थे। ऐसी यहाँ की लोक कथाएं कहती हैं, यहाँ के जो आम लोग हैं, जो बुजुर्ग हैं, उनके मुंह से हमने सुना है। जब हम यहाँ इस आश्रम के बारे में जांच पड़ताल कर रहे थे तो उनका कुछ ऐसा कहना था कि वो जो है शाम को दस बजे के बाद, रात को दस बजे के बाद शेर का चोला धारण कर लेते थे और सुबह तक उसी चोले में रहते थे, इसलिए यहाँ किसी को रुकने की आज्ञा नहीं थी। खैर, चरणपुरी के गुरु भाई विशंबर गिरी, जिन्हें इस जगह का पता चला था, उनके जो आ, सेवक थे यानी कि हनुमान गिरी और उनके जो सेवक हैं बाबा जी, चलिए उनसे भी बातचीत करवा देती हूँ, क्योंकि वो भी अब तीस चालीस साल से यहाँ रह रहे हैं। उनके दादा गुरु आ, खुद विशंबर गिरी महाराज थे। तो चलिए उनसे जान लेते हैं कि आखिरकार कितनी मान्यता है, कितनी शक्ति है इस आश्रम की। चलिए बाबा जी से जान लेते हैं। बाबा जी कितने साल से यहाँ रह रहे हो?
हम तो हो गए तीस चालीस साल।
तीस चालीस साल हो गए यहाँ पे सेवा करते हुए।
हाँ। हाँ।
अच्छा, आप इतने साल से यहाँ पे रह रहे हैं, आपने कभी कोई चमत्कार चमत्कार देखा? क्योंकि आप तो तीस चालीस साल से लगातार दिन रात यहीं रहते हैं, तो आपकी आंखों के सामने ऐसा कोई चमत्कार हुआ?
हाँ हो जा बाबा दर्शन दे दे ये समाधि वाला।
बाबा दर्शन दे देते हैं जो ये चरणपुरी महाराज की समाधि उधर सवागिरी की, ठीक है।
हाँ। ये सवाई गिरी की। हाँ।
क्या अच्छा महाराज जी, जो चरणपुरी महाराज थे, जो कि विशंबर गिरी महाराज के गुरु भाई थे, उनके बारे में यहाँ के लोगों की मान्यता है कि वो शेर के बाणे में लोगों को दिखते थे, शेर बन के दिखते थे। वो क्या सच है, क्या वो कहानी है, उसे बताइए।
हाँ सच है।
सच है?
पहले कोई भगत आ गया था, वो बोला भाई दस बजे बाद में नहीं आना।
हम्म। अच्छा, चरणपुरी महाराज ने लोगों को कहा कि दस बजे के बाद यहाँ नहीं आना, ठीक है।
हाँ। फिर एक दिन वो शेर बना बैठा था यहाँ, फिर वो एक ख़त्म भी हो गया।
हम्म। अच्छा, वो जो आ, उनके मना करने के बाद अंदर आ गया था वो खत्म हो गया।
हाँ। हाँ।
तो ये थी बाबा से खास मुलाकात, खास बातचीत। आगे भी अनसुनी कहानियों को सुनाने का ये जो सिलसिला है City Big News पर यूं ही जारी रहेगा। अलग अलग गांव में जाकर के उनका इतिहास, उनके कन कन का इतिहास, वहाँ की लोक कथाएं जो हैं लगातार आपके सामने लेकर के आते रहेंगे। ऐतिहासिक जगह भी आपको दिखाते रहेंगे। बस देखने के लिए जुड़े रहिए हमारे चैनल City Big News के साथ। नमस्कार।